अबे बंद करो। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? आज हम आपके सामने एक नया टॉपिक लेके आए हैं सॉलिड स्टेट का Coordination Number और Nearest Neighbours के बारे में। ज्यादातर बच्चों को इसमें तकलीफ होती है सर कि ये दूसरा आइटम कहाँ गया, तीसरा आइटम कहाँ गया Nearest Neighbour में। आज बच्चों उस समस्या का आपका अंत होने वाला है। तो देखिए स्टार्ट करते हैं, आते हैं। आ, अच्छा बच्चों, ये जो टॉपिक है ना Nearest Neighbour का, आप इसको चुटकियों में समझ लोगे अगर आपने कुछ बेसिक फंडामेंटल सीख रखे हैं। हाँ बच्चों, अगर आपको ये बातें पता लग जाएं कि एक कॉर्नर से कितनी edges पास हो रही हैं, या फिर एक कॉर्नर से कितने Body Diagonals जा रहे हैं, या फिर कितने फेस जा रहे हैं, तो बच्चों फिर ये परेशानी आपकी यहां पे खत्म है। तो आइए बेसिक से इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें बच्चों देखिए कि हम यहां पे एक क्यूब ले रहे हैं और इस क्यूब में कॉर्नर से पास होने वाले कितनी नंबर ऑफ edges हैं उनको पहले पॉइंट आउट कर ले रहे हैं। तो देखिए बच्चों, एक छोटा सा क्यूब लिया। अब आपको तो ये पता ही होगा कि इस कॉर्नर को अगर हमने लिया तो यहां से टोटल नंबर ऑफ जो, अ, क्यूब पास होंगे वो कितने हैं, एट होंगे। तो ये देखिए एट क्यूब्स हमने यहां पे ड्रॉ कर लिए इस तरीके से। तो ये हमारे पास नंबर ऑफ क्यूब्स आ गए जो कि टोटल कितने हैं, एट हैं। हमने बच्चों यहां पे एक पॉइंट पकड़ लिया। अब हम इससे यहां पे ये देखने वाले हैं कि इस कॉर्नर से कितनी edges पास हो रही हैं। देखिए इस पॉइंट को हमने एज ए रेफरेंस पॉइंट ले लिया और इस रेफरेंस पॉइंट से पास होने वाली नंबर ऑफ edges काउंट कर लेते हैं। तो देखो बच्चों, बहुत सिंपल सी बात है ये। ये देखिए, एक एज ये गई, सेकंड दूसरी एज गई, third, fourth and fifth and six. तो ये बात तो आपको क्लियर हो गई होगी कि अगर मैं इस पॉइंट को एज ए रेफरेंस पॉइंट ले लूं तो यहां से इस कॉर्नर से टोटल नंबर ऑफ सिक्स edges पास हो सकती हैं। अगर इसको देसी भाषा में देखना चाहते हैं तो ऐसे देख लीजिए, जैसे मैंने यहां पे क्यूब ड्रॉ कर लिया। मान लो बच्चों इस पॉइंट को एज ए रेफरेंस पॉइंट ले लिया, ठीक है। आप देखिए एक एज ये जा रही है, फर्स्ट एज ये हो गई, ये वाली है सेकेंड एज, ये वाली एज थर्ड एज। इसको आपने ऊपर ट्रांसलेट कर लिया, इसको आगे बढ़ा लिया और इसको पीछे ढकेल लिया। तो आप यहां से ये समझ सकते हैं कि अगर मैंने कॉर्नर को एज ए रेफरेंस पॉइंट ले लिया तो उस कॉर्नर से पास होने वाली number of edges will be six. एक ये बेसिक सा फंडामेंटल अगर आप याद कर लो तो आगे की सारी बातें बहुत ही आसान होने वाली हैं। ठीक है, आगे देखते हैं।
तो बच्चों ये हमें याद होना चाहिए कि total number of edges passing through a corner are total 6, ये हमें ध्यान रखना है। अगले पॉइंट पे आते हैं। एक दूसरा बेसिक फंडामेंटल कि अगर आपने एक कॉर्नर पॉइंट पकड़ लिया तो उस कॉर्नर पॉइंट से total number of body diagonal कितने पास हो रहे हैं उसको देख लेते हैं। Again it is, uh, second point, ये हमें अगर पता है तो आगे Nearest Neighbour पता करने में बहुत ही आसानी रहने वाली है। तो देखो बच्चों, सबसे पहले क्यूब ड्रॉ कर लेते हैं और क्यूब पे अपन एक रेफरेंस पॉइंट पकड़ लेते हैं सेंटर में, ठीक है। अब देखिए ये मैंने एक सेंटर पॉइंट पकड़ लिया इस क्यूब का। अब यहां से देख सकते हैं कि एक क्यूब में आपको पता है कि अगर जैसे मान लो मैंने क्यूब ड्रॉ किया इस तरीके से, एक पॉइंट आपने इसको रेफरेंस पकड़ लिया, ये वाला पॉइंट, ठीक है। तो अगर आपने एक रेफरेंस पॉइंट यहां से पकड़ लिया तो इससे जाने वाला एक ही बॉडी डायगोनल होगा, ये वाला। इस पॉइंट को आप मिला लो, ये बॉडी डायगोनल बनेगा इस कॉर्नर से। यहां पे हमारे पास कितने क्यूब्स बन रहे हैं बच्चों, 8 क्यूब बन रहे हैं। तो ऑब्वियसली कितने बॉडी डायगोनल पास होंगे, 8 बॉडी डायगोनल इस कॉर्नर से पास होंगे। आइए इनको वन बाय वन करके देख लेते हैं। देखिए ये देखो, ये पहला गया, सेकेंड, मतलब ये आप जो देख रहे हो ना 8 कॉर्नर्स हैं, उन सबसे एक एक बॉडी डायगोनल मिलेगा जो कि सेंटर से पास हो रहा है। ये देखिए third one, fourth one, five, six, seven and eight. तो देख लो बच्चों, आपने एक क्यूब लिया, उसमें आपने एक corner point as a reference पकड़ लिया, तो इस कॉर्नर पॉइंट से पास होने वाले total number of body diagonals will be 8। अगर मैं उस पॉइंट को एज ए रेफरेंस पॉइंट ले रहा हूं तो एक क्यूब के अंदर मुझे एक बॉडी डायगोनल मिलेगा, क्योंकि क्यूब कॉर्नर जो है वो 8 क्यूब के अंदर कॉमन है, तो ऐसे टोटल बॉडी डायगोनल पास होने वाले बच्चों कितने होंगे, टोटल 8 होंगे। तो ये मेरा सेकंड फंडामेंटल्स था। पहला फंडामेंटल ये था कि कॉर्नर से पास होने वाली number of edges are 6 and total number of body diagonal passing through a corner are 8। ये दो बातें हमें ध्यान रखनी है बच्चों। अब आते हैं तीसरे पॉइंट पे, देखिएगा, ये देखिए हमने एक क्यूब ड्रॉ किया। अब बच्चों यहां पे हम ये देखने वाले हैं ना कि इस, अ, बेसिकली सेंटर पॉइंट से कितने faces ओवरऑल पास कर सकते हैं, ठीक है। आपको अगर एक क्यूब यहां पे ड्रॉ कर लें, जैसे देखिए यहां पे एक क्यूब ड्रॉ कर लिया इस तरीके से, तो इस क्यूब में अगर आपने एक कॉर्नर फिक्स कर लिया तो एक क्यूब के अंदर बच्चों तीन फेसेस जाते हैं। कौन से? देखो, एक ये ऊपर वाली छतरी है, ये वाली, एक तो ये हो गया, ठीक है। एक कौन सी हुई? ये बैक फेस वाली, सेकंड वाली, ये सेकंड हो गई, और थर्ड कौन सी होगी? ये वाली। अगर आपने इस पॉइंट को एज ए रेफरेंस पॉइंट पकड़ रखा है। लेकिन बच्चों ये तो एक क्यूब की कहानी है, है ना, कॉर्नर तो एट क्यूब के अंदर कॉमन है, तो टोटल नंबर ऑफ फेसेस कितने पास होंगे इस कॉर्नर से, वो हमें देखना है। तो देखिए बहुत सीधी सी बात है। देखो बच्चों दिखाते हैं आपको यहाँ पे, ये देखिए आपने ये एक हॉरिजॉन्टल प्लेन लिया, इसमें देखिए इस कॉर्नर को अगर आपने रेफरेंस पॉइंट लिया तो इस कॉर्नर से एक फेस तो ये हो गया, ये देखिए ये दूसरा फेस, दो फेस हो गए, थर्ड एंड फोर्थ, ये चार फेस इस कॉर्नर पॉइंट से जा रहे हैं। ठीक है बच्चों, इसके आगे देखते हैं, ये देखिए ये तो केवल चार हुए अभी, इसके आगे काउंट करते हैं। अब देखिए वर्टिकल फेस के अंदर ये फिफ्थ वन हुआ, ठीक है, ये देखिए सिक्स वन वर्टिकल फेस में देख रहे हैं, चार ऐसे फेस हमें और मिलेंगे यहाँ पे। Total number of faces count हो गए, कितने हो गए? एट हुए। लेकिन कहानी अभी खत्म नहीं हुई है, और बच रहे हैं। देखो ये देखिए ये वाला प्लेन, ये नाइन्थ वन हुआ, टेंथ, इलेवन एंड ट्वेल्व। तो बेसिकली अगर बच्चों हम काउंट करें एक कॉर्नर से ओवरऑल कितने फेसेस पास होंगे तो दे आर टोटल ट्वेल्व। अगर आपके, आप इसको दूसरे तरीके से समझने में, समझना चाहते हैं तो उसका भी तरीका है। देखिए ऐसे, जैसे मैंने क्यूब ड्रॉ किया इस तरीके से, एक क्यूब बना लिया। आपको पता है कि इस कॉर्नर से तीन फेसेस पास हो रहे हैं। अभी आपने देखा एक तो ये टॉप वाला फेस होगा, एक ये लेफ्ट वाला और एक बैक फेस वाला, टोटल तीन फेस पास हो रहे हैं। कॉर्नर बच्चों कितने क्यूब में जा रहा है? एट क्यूब्स में जा रहा है। तो टोटल नंबर ऑफ फेसेस कितने हुए? एट इंटू थ्री ट्वेंटी फोर। लेकिन यहां पे एक गड़बड़ है। गड़बड़ क्या है बच्चों कि आपने हर एक फेस को दो बार काउंट किया है। कैसे? देखो मान लो इसके बगल में एक क्यूब बना, वो भी तो इसी कॉर्नर से पास हो रहा है ना। अगर आपने इसके बगल में एक क्यूब बनाया, वो भी इसी कॉर्नर से पास हो रहा है, तो ये वाला क्यूब तो बच्चों आपने दो बार काउंट कर लिया, यानी आप हर क्यूब को क्या कर रहे हो, दो बार काउंट कर रहे हो। ठीक है, तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, divide by two, so total number of faces passing through a corner will be twelve.
ठीक है, तो मैंने बच्चों आपको तीन बातें बताई। एक तो ये थी कि कॉर्नर से कितनी edges पास हो रही हैं, they are total 6। Corner से पास होने वाले total number of body diagonal they are 8, and corner से पास होने वाले total number of faces are 12। ये अगर तीन बेसिक बातें आपको पता है ना बच्चों, तो आप Nearest Neighbour या Coordination Number निकालने में आपको बिल्कुल भी समस्या नहीं आएगी। तो आइए ट्राई करके देख लेते हैं। अब देखिए आपका सबसे आसान वाला Simple Cubic यूनिट सेल। आपको पता है कि जो Simple Cubic यूनिट सेल होता है उसमें लोकेशन ऑफ पॉइंट्स कहां होती है? कॉर्नर पोजीशंस पे। यानी जो एटम्स हैं they are present at corner points only, primitive cell भी बोलते हैं इसको। कॉन्टेक्ट किसके अलोंग होता है? अलोंग द एज। यानी कहने का मतलब ये है कि यहां सुविधा के लिए सारे एटम नहीं दिखाए हैं, ठीक है बच्चों, अगर सारे एटम दिखा देंगे तो थोड़ा सा इसमें घौच-पौच हो जाएगा। तो ये वाला जो एटम है ना, ये इस वाले को टच कर रहा होगा अपनी एज के अलोंग, क्योंकि Simple Cubic में सीधी सी बात है बच्चों कि जो कांटेक्ट है वो किसके अलोंग होता है? एज के अलोंग होता है। तो ये वाला एटम इसको टच कर रहा होगा, इस वाले कॉर्नर पे रखे एटम को, यहां वाले को टच कर रहा होगा, अपने क्यूब के अंदर इसको टच कर रहा होगा, इसको टच कर रहा होगा, इन तीन को टच कर रहा होगा, ठीक है। लेकिन आपको तो पता है कि जो ये सेल्स हैं they are, uh, stacked in all the directions, और ये पूरा थ्री डायमेंशनल लैटिस फॉर्म होता है, और हर एक लैटिस पॉइंट जो है it is equivalent according to law of crystallography. तो आइए आपको सिखाते हैं यहाँ पे कि किस तरीके से Coordination Number वगैरह देखी जाएगी। तो देखो बहुत सिंपल है ये कि अगर बात करें तो ये वाला फर्स्ट वाला टच हो रहा होगा, मैंने आपको बताया कॉन्टेक्ट किसके लॉन्ग है, एज के लॉन्ग है, है ना। तो ये फर्स्ट वाले एटम को ये क्या कर रहा होगा, टच कर रहा होगा। मैंने इसको एज ए रेफरेंस एटम ले लिया बच्चों, और ये क्या कर रहा होगा, फर्स्ट वाले को टच कर रहा होगा। ये मैंने इसको एज ए रेफरेंस पॉइंट ले लिया, ठीक है। तो अब ये बताओ किसके लॉन्ग है, ये सीधी सी बात दिख रही है, एज के लॉन्ग है। तो अगर एक कॉर्नर से आप एस देख रहे हो तो total number of edges passing through a corner will be 6। Simple. अभी हमने देखा कि अगर आप एक कॉर्नर को एज ए रेफरेंस पॉइंट पकड़ लो तो उस कॉर्नर से जाने वाली एज कितनी होती है, 6 होती हैं। तो बच्चों जो ये, अ, फर्स्ट होगा that will be first nearest neighbour all coordination number, ठीक है। सीधी सी बात है, बिल्कुल सिंपल। तो अगर हम फर्स्ट Nearest Neighbour की बात करें Simple Cubic यूनिट सेल में, तो they will be 6 at a distance of a, अगर हम इस क्यूब की एज लेंथ ए अज्यूम कर लें। सिंपल है ना बच्चों, बहुत ही आसान है।
अब आते हैं सेकेंड Nearest Neighbour पे। अब देखो अगला पड़ोसी इसका कहां पे होगा, ये देखो अंडर रूट टू ए डिस्टेंस पे अलोंग द फेस डायगोनल। ठीक है, आपको मैंने बात क्या सिखाई कि कॉर्नर से पास होने वाले faces कितने होते हैं, 12। तो सिंपली जो सेकेंड Nearest Neighbour होंगे वो कितने हो जाएंगे बच्चों, 12 at the distance of under root two A. भाई हमें सीधी सी बात है कि ये देखना है कि एटम की लोकेशन किसके लॉन्ग है, एज के लॉन्ग है, फेस के लॉन्ग है या Body Diagonals के लॉन्ग है। और हमने तीन बातें हमें पता है कि कॉर्नर से पास होने वाली एजेस 6 होती हैं, Body Diagonals 8 होते हैं और फेस कितने होते हैं, 12। बस इतनी सी बात याद रखो, फिर कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, इसके बाद वाला वेक्टर देखते हैं। अब ये देखो, ये तीसरा पड़ोसी है, थर्ड, थर्ड Nearest Neighbour है। ठीक है, किसके लॉन्ग है, Body Diagonals के लॉन्ग है। तो ऑब्वियसली कॉर्नर से जाने वाले Body Diagonals कितने होते हैं, they are 8 at a distance of under root three A along the body diagonal. तो ये कहानी हो गई Simple Cubic की, जिसमें हमने फर्स्ट, सेकंड और थर्ड Nearest Neighbour देखे। अगले यूनिट सेल में आते हैं Body Centered cubic में। आपको लोकेशन पता होगी एटम्स की कि एटम्स जो है वो सारे कॉर्नर्स पे होते हैं as well as at the body centre of cube. ठीक है बच्चों, यहां पे कांटेक्ट कहां होता है, अलोंग द Body Diagonals. यानी जो बॉडी सेंटर वाला एटम है वो कॉर्नर वाले एटम्स को क्या कर रहा होगा, टच कर रहा होगा। ठीक है, तो यहां पे हम क्या कर लेते हैं, एक रेफरेंस एटम हमने मान लिया कॉर्नर वाले को। लैटिस में सारे एटम आइडेंटिकल हैं, आप किसी को भी रेफरेंस मान लो, आपकी मर्जी। ठीक है, अब देखिए ये सबसे खास पड़ोसी है, फर्स्ट Nearest Neighbour है, जिसको आप Coordination Number भी बोलते हो। ठीक है, किसके लॉन्ग है, Body Diagonals के लॉन्ग। ऑब्वियसली जो बॉडी सेंटर एटम है वो कॉर्नर वाले को क्या कर रहा होगा, टच कर रहा होगा। कितने डिस्टेंस पे टच कर रहा होगा, we half of the body diagonal, that is root three A divide by two, which is under root three A by two. तो अगर फर्स्ट Nearest Neighbour की बात करें तो बच्चों इनके नंबर्स कितने होंगे, 8। कैसे होंगे, कॉर्नर से जाने वाले total number of body diagonals are 8 और डिस्टेंस क्या होगी उनकी, which is under root of three A by two. ये हो गया हमारा first nearest neighbour and coordination number जो होती है वो फर्स्ट Nearest Neighbour के इक्वल होती है, that is 8। अब आ जाओ इससे बड़ी डिस्टेंस देखते हैं। Under root three A by two is basically point eight six six A. अब इससे बड़ी डिस्टेंस पे एटम कहां पे होगा, अलोंग एज, एज के अलोंग होगा। और कॉर्नर से पास होने वाली edges कितनी बताई आपको, टोटल 6। तो यहां पे second nearest neighbour will be 6 at a distance of A. ये हमारा सेकेंड Nearest Neighbour हो गया। सिंपल है बच्चों।
थर्ड अगर अपन डिस्टेंस की बात करें, इससे बड़ी डिस्टेंस लें तो that is along the face diagonal. देखिए बेटा ये डिस्टेंस कितनी है, अंडर रूट टू ए। अगर यहां से देखें इस डिस्टेंस को तो ये डिस्टेंस कितनी आ रही है, अंडर रूट टू ए। किसके लॉन्ग आ रही है, फेस के लॉन्ग आ रही है। वो कॉर्नर से पास होने वाले number of faces are 12 at a distance of under root two A. तो ये हमारा थर्ड Nearest Neighbour हो गया किसके अंदर, Body Centered cubic स्ट्रक्चर के अंदर। इसके बाद वाले में आते हैं FCC यूनिट सेल में देखते हैं। नेक्स्ट वन आते हैं FCC यूनिट सेल में। देखिए अगेन हमने एक रेफरेंस पॉइंट ले लिया, कॉर्नर पोजीशन ले ली। ये सबसे आसान है कॉर्नर से देखना बच्चों, क्योंकि आप देख किसी भी एटम के अलोंग देख सकते हो, सारे पॉइंट्स जो हैं दे आर आइडेंटिकल, लेकिन कॉर्नर से देखने में थोड़ी सी आसानी रहती है। देखिए आपने इसको एक रेफरेंस पॉइंट पकड़ लिया और पता है कि जो एटम्स हैं वो सारे फेस सेंटर्स पे होते हैं और कॉर्नर्स पे होते हैं। कॉन्टेक्ट किसके अलोंग होता है, along the face diagonal. Atom किसके अलोंग कॉन्टेक्ट में होते हैं, फेस डायगोनल के। तो यहां से बच्चों अगर फर्स्ट Nearest Neighbour की बात करें तो ये वाला जो एटम है फर्स्ट वाला, ये इस कॉर्नर वाले को टच कर रहा होगा। कितने डिस्टेंस पे, that is half of face diagonal which is under root of two A divide by two is equal to A by root two distance पे। नंबर्स कितने होंगे भाई, किसके लॉन्ग है, फेस के लॉन्ग है। और कॉर्नर से जाने वाले टोटल नंबर ऑफ faces कितने होते हैं, 12 होते हैं। तो इनके नंबर्स कितने होंगे बच्चों, 12। और फर्स्ट Nearest Neighbour को ये आप क्या बोलते हो, coordination number. So coordination number of FCC unit cell will be 12। इसके बाद आते हैं अगले वाले पे, सेकेंड Nearest Neighbour पे। तो सेकेंड Nearest Neighbour को अगर अपन देखें तो आप देखिए एच के लॉन्ग ए बाई रूट टू जो आता है that is point seven point zero point, uh, sorry point seven zero seven A. इससे बॉडी डिस्टेंस क्यूब में कितनी आएगी, पॉइंट एट सिक्स सिक्स से, that is at body centre. और FCC में तो बॉडी सेंटर पे एटम ही नहीं होता। तो बेटा जो नेक्स्ट डिस्टेंस होगी ना that will be ए। किसके लॉन्ग है, एच के लॉन्ग। कॉर्नर से पास होने वाले एच कितने हैं, टोटल 6। तो ये मेरा सेकेंड Nearest Neighbour हो गया। थर्ड पे आते हैं। थर्ड वन थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, बच्चे इसमें हल्का सा परेशान होते हैं। उनको ये लगता है कि आपने इसको रेफरेंस लिया ना तो सर तीसरा वाला जो होगा ना वो ये वाला होगा, अंडर रूट टू ए वाला, फेस डायगोनल वाला।
नहीं बच्चों, उससे छोटी भी एक डिस्टेंस हमें मिल सकती है अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करें। कैसे, आइए देखते हैं। देखिए इस कॉर्नर से तीन फेस पास, पास हो रहे हैं, एक टॉप वाला फेस, ये वाला फेस पास हो रहा है, एक ये फेस पास हो रहा है साइड वाला, और एक बैक फेस पास हो रहा है। बच्चों तीन फेस तो इस कॉर्नर से जा रहे हैं, लेकिन तीन ऐसे फेस भी तो हैं जो इससे पास नहीं हो रहे, जैसे ये बॉटम फेस हो गया, ये वाला फेस हो गया और एक आगे वाला फेस हो गया। तो फेस सेंटर यूनिट सेल में इनके भी तो फेस सेंटर पे एटम्स रखे हुए हैं ना, तो क्यों ना इनके डिस्टेंस निकाल के देख लें। चलिए निकालते हैं। देखिए मान लो इस एटम के डिस्टेंस निकाल रहे हैं, ठीक है, इस कॉर्नर से आप इस एटम के डिस्टेंस निकाल रहे हो। कैसे निकालोगे भाई? ये वाली डिस्टेंस कितनी है, ए बाई रूट टू। यहां से यहां एक प्रोजेक्शन ड्रॉ करिए, ये डिस्टेंस है ए के बराबर। आप इन दोनों पॉइंट्स को मिला दो, इन दोनों पॉइंट्स को मिला दो, पाइथागोरस लगा लो बच्चों। देखो पाइथागोरस लगा लेते हैं। इसके बाद यहां से मान लो ये डिस्टेंस एक्स आई, तो इसको लिख लेंगे x square is equal to A by under root two का whole square plus A square. तो ये कितना आ जाएगा आपका, A square by two plus A square, that is three A square by two. यानी एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, under root of three by two into A which is under root one point five A. ये तो अंडर रूट टू ए से छोटा हुआ ना भाई, क्योंकि यहां से कॉर्नर एटम की जो डिस्टेंस आ रही थी वो तो रूट टू ए आ रही थी, और यहां पे इस फेस सेंटर एटम की डिस्टेंस कितनी आ रही है, under root of one point five A. तो ऑब्वियसली ये डिस्टेंस क्या है, इससे इस, इस वाले एटम से जो होगी वो कम निकल के आएगी। अब ये पहचानने होंगे, ठीक है डिस्टेंस तो कम मिल गई which is under root three by two A. चलिए डिस्टेंस तो निकाल लिया आपने, इनके नंबर्स कितने होंगे आप देखिए। यहां से आपने इस कॉर्नर को पकड़ा, ऐसे कितने फेस मिल रहे हैं इस क्यूब के अंदर, तीन, ठीक है। कॉर्नर टोटल कितने क्यूब में कॉमन है, एट। तो टोटल नंबर ऑफ faces कितने हुए बच्चों, यहां से eight into three that is twenty four, यानी टोटल ऐसे ट्वेंटी फोर faces मिलेंगे जो इस कॉर्नर से ओवरऑल थ्री डायमेंशन के अंदर पास होंगे at a distance of under root three by two into A. तो बच्चों ये हमारा थर्ड Nearest Neighbour हो गया, तीसरा पड़ोसी हो गया Face centered cubic स्ट्रक्चर के अंदर। अबे बंद करो।